अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. अगर आप एक YouTube Creator है और यूट्यूब पर चैनल रखते हैं जहां आप वीडियो अपलोड कर रहे हैं तो ये ईमेल आपके पास ज़रूर आया होगा यूट्यूब टीम की तरफ से। इसी मेल में क्या कह रहे हैं, इसमें कह रहे हैं अकाउंट और चैनल प्रोटेक्शन के बारे में कि क्या क्या स्टेप आपने करके अपने चैनल को हैकर्स से बचाना है। चलिए ईमेल को समझते हैं। At YouTube We take account security seriously and we are dedicated to ensuring that you are best equipped with the tools to protect your Google account. To secure your channel, we encourage you to take the following steps. नीचे छह स्टेप दिए गए हैं यूट्यूब की तरफ से कि ये छह स्टेप आप फॉलो करें तो कोई भी आपका अकाउंट हैक नहीं कर पाएगा और आपका अकाउंट सिक्योर आपके हाथ में रहेगा। पहले नंबर पे turn on safe browsing enhance protection. अगर आप गूगल क्रोम इस्तेमाल कर रहे हैं अपने मोबाइल में तो वहाँ पर सेफ ब्राउजिंग टूल जो है होता है सेटिंग में, वो ऑन करें। अगर कोई अनसिक्योर अकाउंट आप एक्सेस कर रहे हैं तो वो आपको एक नोटिफिकेशन भेजेगा कि आपका अकाउंट एट ग्रेटर रिस्क है। दूसरे नंबर पे secure your account, avoid installing unknown apps. इसका मतलब है कि अगर आपके मोबाइल में ऐसे ऐप्स हैं जो आप नहीं जानते, किसी थर्ड सोर्स से आपने इंस्टॉल किए हैं या आपको उस ऐप्स की ज़रूरत नहीं है तो वो अनइंस्टॉल करें और वो इस्तेमाल करना छोड़ दें। तीसरे नंबर पे create a strong password and do not share. ये कह रहे हैं कि अपने लिए एक स्ट्रांग पासवर्ड अपने चैनल के लिए, अपने अकाउंट के लिए क्रिएट करो और किसी और को ना बताए। चौथे नंबर पे सेट चैनल लेवल परमिशन। आप हर महीने अपने चैनल की एक्टिविटी चेक करें कि कब कहाँ पे साइन इन हो गया है, आपके अलावा कोई और तो इस्तेमाल नहीं कर रहा। इसके बाद है एनेबल टू स्टेप वेरिफिकेशन। इस पर मैंने पहले भी वीडियो बनाई है, आई बटन में मौजूद है। अगर आपने टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन नहीं किया तो ये ऑन करना इंतहाई ज़रूरी है चैनल प्रोटेक्शन के लिए। उसके बाद है if you are a monetize partner. अगर आपका चैनल मोनेटाइज है देन रिव्यू और AdSense help centre article to secure your account और नीचे ऑप्शन दिया गया है सिक्योर योर अकाउंट। चलिए क्लिक करते हैं सिक्योर योर अकाउंट पे और चेक करते हैं कि हमारा चैनल सिक्योर है या नहीं है। अब यहाँ पर हमें ये ऑप्शन दिया गया है योर डिवाइस, ये तो ठीक है, रिसेंट सिक्योरिटी एक्टिविटी ये भी ठीक है, टू स्टेप वेरिफिकेशन ये भी ठीक है, सेफ ब्राउजिंग को हम क्लिक करते हैं कि इसमें क्या मसला आ रहा है। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। सेफ ब्राउजिंग कह रहे turn on enhance safe browsing. मैंने जैसा कि पहले आपको बताया कि गूगल क्रोम में अगर आप सेफ ब्राउजिंग पे नहीं है तो इसको ऑन करें, इसको यहाँ से आप टर्न ऑन कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे योर डिवाइस, तो इसको अगर हम देखें तो कौन कौन से डिवाइसेस में हमारा अकाउंट जो है वो लॉगिन है और इस्तेमाल हो रहा है या हो गया है। इसी वक्त मेरा अकाउंट दो डिवाइसेस में लॉगिन है, एक मेरे मोबाइल में और दूसरा मेरे कंप्यूटर में विंडो पे। लेकिन ये भी याद रहे, अपने विंडो पे कभी भी अपने अकाउंट को लॉगिन नहीं छोड़ना है। अगर लॉगिन हो तो आप यहाँ से अपने मोबाइल से भी साइन आउट कर सकते हैं। मैं अभी कर रहा हूँ साइन आउट, क्योंकि विंडो अनसिक्योर है। आप कंप्यूटर पे, पीसी पे जो गूगल क्रोम इस्तेमाल कर रहे हैं वो इंतहाई अनसिक्योर है और कभी भी आपका चैनल उड़ सकता है। इसलिए विंडो पर कभी भी अपने अकाउंट को, अपने चैनल को लॉगिन मत जोड़े। अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो उसी वक्त फिर अपने चैनल को साइन आउट करें। इसको मैंने यहाँ से साइन आउट किया।
इसके बाद है recent security activity. Recent security activity हम अगर चेक करना चाहें तो यहाँ से चेक कर सकते हैं, activity from the last 28 days. यहाँ पर हमने TikTok was given account access, last 28 days में हमने टिकटॉक को अकाउंट एक्सेस परमिश किया था, परमिशन दिया था। मैंने टिकटॉक पे अपना यूट्यूब बटन ऐड किया था, इसलिए मैं यहाँ पर पासवर्ड भी चेंज कर सकता हूँ अगर चाहूँ तो। पासवर्ड आप चेंज करें, इसे यहाँ पर अपना ओल्ड पासवर्ड देंगे और ओल्ड पासवर्ड देने के बाद न्यू पासवर्ड अपने लिए सिलेक्ट करें और यहाँ पर चेंज पासवर्ड पे क्लिक करके इजीली अपना पासवर्ड चेंज करें। जब आप पासवर्ड चेंज करेंगे तो यहाँ पर आपके पास आ रहा है your password is been change. तीसरे नंबर पे third party access. Third party access वैसे ही दिखा रहा है टिकटॉक जो है, हम मैंने आप लोगों को बता दिया कि मैंने टिकटॉक को जो है परमिशन दिया है मेरा अकाउंट एक्सेस करने के लिए, क्योंकि वहाँ पर मैंने बटन ऐड किया है, तो इसलिए यहाँ पर दिखा रहा है। गो टू पासवर्ड चेकअप, अगर आप करना चाहें मज़ीद इंक्वायरी कि क्या हो रहा है तो आप गो टू पासवर्ड चेकअप पे जाके मज़ीद चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर चेक पासवर्ड अगर आप क्लिक करें तो ये भी आपको दिखा गया कि आपका सेम पासवर्ड कहाँ कहाँ पे यूज़ हुआ है। अगर आपके अकाउंट पे जो पासवर्ड है वो आपने किसी और जगह भी इस्तेमाल किया है तो ये इंतहाई अनसिक्योर है। आप अलग अलग पासवर्ड इस्तेमाल करें, क्योंकि अक्सर हैकर्स ऐसे वेबसाइट और ऐप्स क्रिएट करते हैं जहाँ पर आप पासवर्ड दे दें तो उनको ये अंदाज़ा होता है कि आप सेम पासवर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं और वो आपका चैनल हैक कर लेते हैं। या आपने ये थ्री डॉट्स क्लिक करके डिलीट पासवर्ड पे क्लिक करना है तो आपका किसी दूसरे अकाउंट में आपने पासवर्ड यही सेम पासवर्ड दिया है तो वो डिलीट हो जाएगा। इसी तरह ये तमाम जहाँ जहाँ भी आपने दे दिए हैं वो डिलीट करने हैं। तो account using a weak password, लेकिन वो तो फेसबुक वगैरह डिवाइसेस में जो अकाउंट है उसके बाद कर रहा है। ये कंप्लीट हो गया हमारे अकाउंट का सिक्योरिटी चेकअप कि हमारा अकाउंट सिक्योर है या नहीं। अगर आपका अकाउंट सिक्योर नहीं है तो सेम स्टेप्स फॉलो करके सिक्योरिटी चेकअप कर ले और इसको सिक्योर कर ले, क्योंकि ये हैकर्स कभी भी आपका चैनल हैक कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।